Hello friends, welcome to Mission KVS. आज हम डिस्कस करेंगे कुछ नया, और ये नया हमारे बहुत काम आने वाला है। आप सबको इन्फॉर्मेशन मिली गई होगी और आप स्क्रीन पे देख भी रहे होगे कि आपको जो रीट का एग्ज़ाम है उसकी नोटिफिकेशन आ चुकी है, उसके पेपर भी भरे जा रहे हैं, मतलब फॉर्म भरे जा रहे हैं एग्ज़ाम के, और डेट भी डिक्लेयर हो चुके हैं 25 अप्रैल। तो 25 अप्रैल हमारे पास इनफ टाइम है तैयारी करने के लिए। और Mission Kvs चैनल जो KVS PRT को फॉलो करता है अभी फ़िलहाल के लिए, क्योंकि KVS PRT की कोई नोटिफिकेशन नहीं है और हमें भी कुछ ना कुछ करना ही चाहिए। और ये भी एक टीचिंग एग्ज़ाम है, रीट भी एक टीचिंग एग्ज़ाम है और बहुत सारे लोग इसको भर रहे हैं, और ये भी अपने काम का एग्ज़ाम है। इससे हमें डायरेक्ट भर्ती मिलेगी, यानी डायरेक्ट जॉब मिलेगी। तो इसी चीज़ को टारगेट करते हुए मैंने और हमारी जो टीम है Mission Kvs की, उसने ये चीज़ तय की है कि हम लोग रीट का जो सिलेबस है उसको कंप्लीट कराने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। फॉर एग्जांपल हम इंग्लिश इंग्लिश EVS और लैंग्वेज वगैरह को टारगेट करेंगे, और मैं टारगेट करने वाला हूँ EVS को, EVS for रीट। और EVS इस बार बहुत अच्छा सिलेबस है इसका, थोड़ा सा इन्होंने हल्का फुल्का चेंज किया है, ये न्यू सिलेबस है जैसा कि आप इसको देख सकते हो। और इसी सिलेबस को हम करेंगे बिल्कुल बढ़िया तरीके से इसको करते हुए चलेंगे, कोई भी इसमें कमी नहीं छोड़ेंगे हम। हमारा आज का जो पहला टॉपिक रहेगा, आज से हमारी क्लास चालू हो जाएगी और आज हमारा पहला टॉपिक रहेगा परिवार। हम लोग परिवार को डिस्कस कर लेंगे इस क्लास में, परिवार का अच्छे तरीके से कि परिवार होता क्या है, बेसिक बेसिक चीज़ें। उसके बाद हम EVS का जो थर्टी मार्क्स का सिलेबस है, ये पूरा थर्टी मार्क्स में थर्टी आउट तो थर्टी लाने की कोशिश करवाएंगे आपसे। हम अपना पूरा एफर्ट डालेंगे और आपको ये सारे, जब भी आपका एक क्लास या एक भी कोई टॉपिक ख़त्म होगा तो उसके बाद आपको एक टेस्ट सीरीज़ देखने को मिलेगी, जिसमें आप अपने आप को जांच सकते हैं कि आपने कितना मतलब अर्न किया या कितना सीखे आप। तो एक बार आप सिलेबस, हालांकि I know आप लोगों ने सिलेबस देख लिया होगा, फिर भी आप एक बार सिलेबस देख लीजिए। ये मेन मेन चीज़ें जैसे व्यवसाय, सार्वजनिक स्थल एवं संस्थाएं, हमारी सभ्यता संस्कृति, परिवहन और संचार, अपने शरीर की देखभाल, सजीव जगत या लिविंग वर्ल्ड, जल, इनमें से कुछ कुछ चीज़ें हमारे हमारी पृथ्वी एवं अंतरिक्ष, पर्वतारोही और ये पैडागॉजी। इसमें आपका पैडागॉजिकल पार्ट भी है, पर्यावरण अध्ययन के क्षेत्र व संकल्प, ये पैडागॉजी EVS पैडागॉजी का पार्ट भी है इसमें, ठीक है। और एक चीज़ याद रहे, इस बार इन्होंने खास ये चीज़ बोली है कि राजस्थान जो बोर्ड है उनकी जो बुक्स हैं उसके आधार यानी सिक्स टू टेंथ तक के आधार का जो लेवल होगा वो भाल जो कठिनाई स्तर होगा परीक्षा का वो दसवीं तक होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है। और पहली से पाँचवीं तक का मानदंड जो हम लेवल वन के लोग होते हैं उनके लिए है, और दसवीं तक का कम से कम लेवल कठिनाई रहेगा। और हमारे जितने भी टॉपिक रहेंगे, जितनी भी चीज़ें हम कवर करेंगे वो हम राजस्थान बोर्ड की बुक को बेस बनाकर कवर करेंगे, क्योंकि उसके वहाँ से कंटेंट आने के चांस बहुत ज़्यादा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को विदाउट एनी टाइम वेस्टिंग। तो आज हम पढ़ेंगे पहला टॉपिक जिसका नाम है परिवार।
तो गाइज़ आज से हम डिस्कस करेंगे परिवार, जो आपका टॉपिक एक है REET Level 1 के लिए। लेवल टू में भी ये टॉपिक देखने को मिल सकता है, तो इसको हम फोकस करते हुए चलेंगे। ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, लेकिन हम इसको टू पार्ट में पढ़ेंगे। सेकंड पार्ट में कुछ क्वेश्चन को भी फोकस करेंगे। तो इसको, इस पूरे टॉपिक को हम छः, सात या आठ बिंदु में या आठ पॉइंट्स में कवर करेंगे। तो इसमें हम सारी चीज़ों को कवर कर लेंगे, जैसे परिवार क्या होता है, उसका कॉन्सेप्ट क्या है, उसका अर्थ क्या है, परिभाषा क्या होती है, विशेषता क्या होती है, परिवार कैसे टूट रहे हैं, क्या क्या रीज़न है, ये सब चीज़ों को हम इसमें कवर करेंगे। आप हमें अपनी स्क्रीन पे दो पिक्चर देख रहे होगे, एक में लिखा है family और एक पूरी family बताई गई है। देखो ये दोनों, हालांकि ये कॉन्सेप्ट मुझे बाद में बताना है, बट मैं स्टार्टिंग में इंट्रोड्यूस करवा देता हूँ क्योंकि आपको इसकी प्रीवियस नॉलेज ऑलरेडी है। हम बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं परिवारों के दो प्रकार होते हैं, एक होता है संयुक्त परिवार और दूसरा होता है एकल परिवार। एकल परिवार जहाँ पे माता पिता और उनके अविवाहित बच्चे रहते हैं, यानी उनकी शादी नहीं होती। आजकल तुम देखते हो शहरों में इसी प्रकार के परिवार, जो ये वाला परिवार है, इसी प्रकार के परिवार हमको देखने को मिलते हैं, इसी टाइप के family कि भाई देखो इसमें भी एक पिता है, एक माता है और उनके अविवाहित छोटे छोटे बच्चे हैं। लेकिन हम ज़्यादातर जो पुरानी संस्कृति, इंडिया का जो कल्चर है, इंडिया के कल्चर में जो सबसे बेहतर माना जाता था और अभी थोड़ा बहुत माना जाता है, वो माना जाता है संयुक्त परिवार को। इसके भी बहुत सारे रीज़न है जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे। देखो यहाँ पे एक दादाजी हैं, उनकी बीवी है और दो उनके बच्चे हैं और उन, उनके बच्चों से बच्चे हैं। तो यहाँ पे कम से कम तीन जनरेशन देखने को मिल रही है। एक खासियत यह है कि संयुक्त परिवार में दो या दो से ज़्यादा, मतलब तीन जनरेशन तो होनी चाहिए, तो संयुक्त परिवार कहलाता है। वहीं एकल परिवार में दो जनरेशन होती है, माता पिता और उनके बच्चे, माता पिता एक जनरेशन और उनके बच्चे दूसरी जनरेशन। ये बेसिक पॉइंट था एकल परिवार और संयुक्त परिवार का। इसको हम आगे अच्छे से डिस्कस करेंगे बिल्कुल शांति से। ये मैंने पिक्चर इसलिए लगाई थी क्योंकि आपकी प्रीवियस नॉलेज से ये चीज़ कनेक्टेड है। अब ज़रा देख लेते हैं कि what we are going to discuss. आज हम डिस्कस क्या करने वाले हैं। हम डिस्कस करेंगे परिवार शब्द की उत्पत्ति, origin of the word family. Family शब्द आया कहाँ से, किसने दिया और इसका अर्थ क्या है। हम डिस्कस करेंगे परिवार का अर्थ, मीनिंग ऑफ family, family का मतलब क्या होता है। हम डिस्कस करने वाले हैं परिवार की परिभाषा, डेफिनेशंस ऑफ family. बहुत सारे थ्योरिस्ट फिलोसोफर ने अपने अपने कंटेक्स्ट में और जो सोशोलॉजिस्ट ने परिवार की परिभाषा दी अपने अपने हिसाब से। और याद रहे, रीट का जो एग्ज़ाम मैंने पुराने भी देखे हैं, पूछ सकता है हमसे किसी व्यक्ति का नाम कि भाई ये परिभाषा किसने दी या इसने परिवार के बारे में क्या कहा, ऐसा कुछ भी पूछ सकता है। तो मेन मेन डेफिनेशंस भी मैंने डाली है और परिवार के पॉइंट भी डाले हुए हैं, ठीक है। इसके बाद परिवार की विशेषता, कैरेक्टरिस्टिक्स और family ऑफ family, मतलब family की क्या क्या विशेषता होती है, परिवार की क्या क्या खासियत होती है, ठीक है। तो हम इन चार पॉइंट को आज बेसिकली डिस्कस करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में तीन पॉइंट बचते हैं उसको डिस्कस करेंगे विथ फ्यू क्वेश्चन, ताकि आपकी इस टॉपिक में पकड़ अच्छी बन जाए। मैं ये प्रॉमिस करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद, उसके बाद Part 2 देखने के बाद आपको ये टॉपिक दोबारा कहीं से पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका बेस और पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। रीट जो राजस्थान की बोर्ड है उसको बेस रखकर ये वीडियोस बनाई जा रही है, ठीक है।
परिवार शब्द की उत्पत्ति या परिवार शब्द आया कहाँ से? तो family शब्द लैटिन भाषा के फैमिलियस से निकला है, जिसका अर्थ है नौकर या समूह। जो फैमिलियस शब्द था family, उससे निकला है, या family शब्द लैटिन भाषा के फैमिलियस शब्द से निकला है, जिसका अर्थ होता है नौकर। लेकिन family के कंटेक्स्ट में हम इसको एक समूह कहते हैं कि group of people are called family. ये लैटिन भाषा का एक शब्द था, वैसे इसका मेनली मतलब होता है नौकर। अब इंग्लिश में भी इसको देख लो, क्योंकि मैं सेशन बाइलिंगुअल लेने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं ताकि किसी का भी कुछ छूटे ना। The word family come into English in the fifteenth century. जो इंग्लिश family वर्ड एक इंग्लिश का वर्ड है जो फिफ्टीन सेंचुरी में आया। Its root in lie it it roots lie in the Latin word familius which means servant. हमने ऊपर ही पढ़ा, लेकिन इसकी जो जड़ें हैं वो लैटिन भाषा के शब्द फैमिलियस से मिल uh, निकली हैं, जिसका अर्थ है सर्वेंट। सर्वेंट को हम कहते हैं फैमिलियस, ठीक है। बट आज के हम अगर आज के कंटेक्स्ट में देखें या family के कंटेक्स्ट में देखें तो ऐसा वो जो family होती है वो होता है ग्रुप ऑफ पीपल, जहाँ पे पीपल रहते हैं एक छत के नीचे। इसको और अच्छे समझेंगे, हालांकि आपको पता होना चाहिए कि family शब्द आया कहाँ से, तो लैटिन भाषा का शब्द है, फैमिलियस से निकला हुआ है family, जिसका मतलब है सर्वेंट। और इंग्लिश भाषा में family शब्द का प्रयोग फिफ्टीन सेंचुरी में किया गया था। तो ये थी बेसिक सी नॉलेज, इसको आपको पता होना चाहिए था। नेक्स्ट है परिवार का अर्थ, मीनिंग ऑफ family. family होती क्या है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। देखो, हम अक्सर अभी आज की सोसाइटी में ऐसी ऐसी चीज़ें हैं कि जिसको हम कह देते हैं कि अच्छा ये भी family है, ये भी family है, ये भी family है। मैं जिसकी बात कर रहा हूँ मैं अब बताऊँगा, ठीक है, पहले थोड़ा पढ़ लेते हैं। परिवार वह स्थान है जहाँ पर दो या दो से ज़्यादा अलग अलग लिंग स्वभाव के व्यक्ति, डिफरेंट जेंडर कैरेक्टरिस्टिक्स का विवाह के बाद निवास होता है। यानी परिवार वो जगह है जहाँ पे दो अलग अलग लिंग स्वभाव के व्यक्ति, अलग अलग लिंग स्वभाव मतलब स्त्री और पुरुष, ना कि पुरुष पुरुष या फिर स्त्री स्त्री, स्त्री और पुरुष यानी मेल और फीमेल एक साथ शादी के बाद रहते हैं तो वो परिवार कहलाता है। लेकिन परिवार क्या नहीं कहलाएगा? अगर देखो ये दो क्यूट लेडीज़ हैं, इन ये अगर एक साथ रहेंगी तो ये परिवार नहीं कहलाएगा, सोशियोलॉजी इनको परिवार नहीं मानेगा, ये परिवार हमारा नहीं कहलाएगा। अगर दो ये हैंडसम मैन रहेंगे एक साथ तो भी ये परिवार नहीं कहलाएंगे। अब इसके बाद आज का मॉडर्न कंटेक्स्ट जो हम सबको पता है, इस पिक्चर को देख के आराम से आपको याद आ जाएगा, live in relationship. Live in relationship की बात की गई थी लुके छुपी में, तो इसको भी एक बार को कानून परिवार मान सकता है, बट इसको समाजशास्त्र या सोशियोलॉजी परिवार नहीं मानेगा। लिव इन रिलेशनशिप वाले परिवार की कैटेगरी में नहीं आते अकॉर्डिंग टू सोशियोलॉजी, क्योंकि हम देखते हैं हमारे इंडिया में इस कल्चर को अपनाया ही नहीं जाता, इसको नेगेटिव एस्पेक्ट माना जाता है और इसको आजकल थोड़ा बहुत अपना रहे हैं, लॉज भी बन रहे हैं इनके लिए। तो मैंने कहा कानूनी रूप से इसको परिवार मान सकते हैं, लेकिन हम इसको समाजशास्त्र के रूप में या सोशियोलॉजी के रूप में परिवार नहीं मानेंगे। हालांकि मूवी बहुत अच्छी थी। अब इसके बाद ये देखो, ये हमारे विराट कोहली और अनुष्का शर्मा, ये देखो ये विवाहित जोड़ा है। और यही बात मैंने ऊपर कही थी कि जो भिन्न भिन्न लिंग स्वभाव के व्यक्ति, देखो भिन्न भिन्न लिंग स्वभाव के व्यक्ति तो ये कार्तिक आर्यन और कृति सनोन भी थे मूवी में, लेकिन इसको हमने परिवार नहीं माना समाजशास्त्र की दृष्टि से, क्योंकि इन लोगों ने विवाह नहीं किया था, लिव इन में रह रहे थे। लेकिन विराट कोहली और अनुष्का शर्मा, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें याद रहें। विराट कोहली अनुष्का शर्मा, इनका विवाह हो चुका है, वीर अनुष्का है ये, तो इनका विवाह हो चुका है। विवाह के उपरांत ये जो दंपत्ति है ये लिंग विभिन्न लिंग स्वभाव के हैं, यानी विराट कोहली मेल है और अनुष्का शर्मा फीमेल है, और इनका विवाह हुआ तो ये एक परिवार बन गए। और अब भी ये हंड्रेड परसेंट रूप से परिवार नहीं है, जब तक संतान प्राप्ति ना हो तब तक आप पूर्ण रूप से परिवार नहीं कहलाते। वैवाहिक दंपत्ति यानी वैवाहिक कपल्स का अगर संतान होता है तो पूर्ण रूप से हंड्रेड परसेंट परिवार बन जाते हैं। जैसे अभी इनकी एक डॉटर हुई है जिनको इन्होंने अपने नाम का मिक्सचर दिया है, तो ये एक पूरा परिवार कहलाएगा। ये है पूरी परिवार की डेफिनेशन कि परिवार होता क्या है, भिन्न भिन्न लिंग स्वभाव के व्यक्ति, यानी डिफरेंट जेंडर कैरेक्टरिस्टिक, यानी दो अलग अलग जेंडर के लोग होने चाहिए। ये नहीं कि दो आदमी रह रहे हैं एक साथ तो यस वी आर family, दो महिलाएं रह रही तो यस वी आर family, या लिव इन में रह रहे तो यस वी आर family. नहीं, अगर आपका विवाह नहीं हुआ है तो आप family नहीं कहलाओगे। सोशोलॉजी ऐसा कहता है। लिव इन में एक बार को कानून कह सकता है कि हाँ भाई ये family है, बट सोशोलॉजी समाजशास्त्र इसको नकारता है। तो आई होप आपको ये परिवार का अर्थ समझ में आ गया होगा। एग्जाम्पल अच्छे थे, याद रख सकते हो आप इसको। परिवार की परिभाषा है या परिभाषा डेफिनेशंस ऑफ family. बहुत सारे लोगों ने परिवार की डेफिनेशन दी है अपने अपने हिसाब से। मैं इंपॉर्टेंट डेफिनेशन को लेके आया हूँ जो आपके बहुत काम आने वाली है, ठीक है। पहली है according to Auguste Comte, father of sociology. Sociology के फादर थे अगस्टे कॉम्टे। इन्होंने अपने कंटेक्स्ट में अपने हिसाब से दिया है family का मतलब। इन्होंने कहा है परिवार समाज की आधारभूत इकाई, बेसिक यूनिट, प्राइमरी यूनिट है। यानी परिवार है तो पूरा समाज है, परिवार नहीं है तो पूरा समाज नहीं है। बिल्कुल सच है। दो लोग जब एक साथ जोड़ा बनाते हैं उनका family बनती है, फिर परिवार से परिवार बनता है, फिर परिवार से परिवार प्लस परिवार समूह बन जाता है, फिर समूह से पूरा समाज बन जाता है और फिर समाज से पूरा देश बन जाता है। तो एक परिवार बेसिक यूनिट है या फिर प्राइमरी यूनिट है जो पूरे समाज को आधार बना के रखे हुए है। यानी परिवार है तो पूरा समाज है, बेसिक यूनिट है। ये किसने कहा? अगस्टे कॉम्टे ने कहा। पूछ सकता है आपसे। फिर मैकाइवर और पेज अपनी पुस्तक सोसाइटी में कहते हैं, इन्होंने अपनी पुस्तक लिखी थी सोसाइटी, याद रखना, उसमें ये कहते हैं कि परिवार ऐसा समूह है जो यौन संबंधों, सेक्सुअल रिलेशनशिप पर आश्रित होता है, यानी डिपेंड होता है, और इतना छोटा और शक्तिशाली है कि संतान के जन्म और पालन पोषण की व्यवस्था करने की क्षमता रखता है। यानी हम देख सकते हैं अपने लिए कॉमन है कि हमारे माता पिता हैं, उनके जो रिलेशनशिप है उनके चक्कर में हम लोग जन्म लिए, और फिर वो इतनी क्षमता होती है कि वो हम लोगों को पाल पोस के बड़ा कर देते हैं, फिर हम माता पिता बनते हैं, फिर हम अपने बच्चों को पाल पोस के बड़ा करते हैं। तो मैकाई मैकाइवर और पेज ने यही बात कही है कि यौन संबंधों का समूह होता है या सेक्सुअल रिलेशनशिप पर डिपेंड करता है, और ये इतने शक्तिशाली या पावरफुल होते हैं किस चीज़ के लिए, अपने जो संतान उनका जन्म लेता है उनके पालन पोषण की व्यवस्था करने के लिए, ठीक है।
अब इसके बाद आते हैं अकॉर्डिंग टू प्लेटो। प्लेटो भी एक बहुत महान दर्शन शास्त्री थे, इनको भी देख लो। परिवार बालक की प्रथम पाठशाला है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसने कहा कि परिवार बालक की प्रथम पाठशाला है, पहला स्कूल है। क्योंकि हम सबने सीडी में पढ़ा होगा, सीटेट वेटेट की हम लोग तैयारी करते हैं कि भाई बच्चा सबसे पहले कहाँ सीखता है, सोशलाइजेशन सबसे पहले बच्चा का कहाँ होता है, परिवार में होता है। तो प्राइमरी यूनिट होता है परिवार। सीटेट में भी ये क्वेश्चन आया था अभी हाल में ही इक्कीस में। तो ये परिवार बालक की प्रथम पाठशाला होती है, प्लेटो ने कहा था, ये याद रखोगे आप। इसके बाद क्लेयर के अनुसार, क्लेयर भी एक इंपॉर्टेंट ये दार्शनिक है, इन्होंने भी एक बात कही है कि माता पिता और उनके बच्चों के बीच पाए जाने वाले संबंधों की व्यवस्था को परिवार कहते हैं। यानी माता पिता और बच्चों के बीच का जो रिलेशन होता है, संबंध होता है, उसको हम क्या कहते हैं, एक परिवार कहते हैं। बेसिकली यही बात है। अगर सिर्फ माता पिता होंगे तो पूर्ण रूप से परिवार नहीं है, उनकी शादी हो गई है, मान सकते हैं वो परिवार है, लेकिन अगर उनका कोई बच्चा नहीं है तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ से निभाएंगे, किसके लिए कमाएंगे, किसके लिए काम करेंगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें मिलाकर एक परिवार बनता है। ये चीज़ आपके ध्यान में होनी चाहिए। ईजी टॉपिक है बट आपको अच्छे से समझना पड़ेगा। परिवार की विशेषता, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ family, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ऑप्शन बना के दे देता है। चार बोलेगा इसमें से कौन सी परिवार की विशेषता नहीं है। अब उसमें से तीन परिवार की विशेषता होगी, एक नहीं होगी, और अगर आपको पता होगा तो आप छाड़ दोगे। ऐसे ही वो एकल परिवार के साथ कर सकता है क्वेश्चन में, वो बोल सकता है कि इसमें से कौन सी एकल परिवार की विशेषता नहीं है, तीन सही होगी एक गलत होगा। ऐसे ही संयुक्त परिवार के साथ कर सकते हैं। तो आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। Part 2 में हम क्वेश्चन को खास करके डिस्कस करेंगे ताकि आपकी इसमें समझ बने। अब एक एक करके परिवार की विशेषता पढ़ लेते हैं। परिवार, परिवार समाज की मूलभूत इकाई हमने स्टार्टिंग में पढ़ा, प्राइमरी यूनिट है और परिवार की सामाजिक संरचना में केंद्रीय स्थिति होती है। जो परिवार है उसकी परिवार की सामाजिक संरचना में केंद्रीय स्थिति होती है। किसी भी समाज को बनाने में सेंटर पॉइंट क्या होता है, परिवार। परिवार से ही समाज बनता है, तो परिवार क्या होता है, सेंटर पॉइंट, ठीक है। ये चीज़ हमारे परिवार की एक बहुत बड़ी विशेषता है। हर परिवार अपने सदस्यों से कुछ उत्तरदायित्व, रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने की उम्मीद रखता है। एग्जैक्टली जब हम बच्चे होते हैं तो हम कहते हैं कि भाई हमारी मम्मी हमारे लिए अच्छे खाना बनाए, हमारे लिए हमारे पापा हमें बाहर घुमा के लाए, और पापा की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम पढ़ लिख के बड़े आदमी बन जाएँ। तो हर किसी की family में इंटर रिलेटेड कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, उत्तरदायित्व होता है और कुछ उम्मीद भी होती है कि भाई ये चीज़ें पूरी हों, ठीक है। अब पापा की पापा की रिस्पॉन्सिबिलिटी कि हमको अच्छे से पढ़ाए, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम अच्छे से पढ़ के कुछ बन जाए। ये क्या है, इंटर रिलेटेड उम्मीद है, ये परिवार का कैरेक्टरिस्टिक है। फिर परिवार सभी समाजों एवं संस्कृतियों में पाया जाता है। यस, परिवार शब्द यूनिवर्सल है, ऐसा कोई वर्ल्ड नहीं, मतलब वर्ल्ड में ऐसे कोई कंट्री नहीं है जहाँ पे परिवार ही ना हो, मतलब परिवार का जन्म ही ना हो। हर जगह हमें परिवार देखने को मिल सकते हैं, परिवार हर जगह होते हैं, चाहे वो अमेरिका हो, चाहे वो इंग्लैंड हो, चाहे वो भारत हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, हमें परिवार शब्द, परिवार के लोग, परिवार हर जगह देखने को मिलता है। तो परिवार इज़ यूनिवर्सल, ठीक है, या family इज़ यूनिवर्सल, और हर कल्चर में पाया जाता है परिवार।
ठीक है। परिवार मानव की भाव, भावनात्मक आवश्यकताओं की संतुष्टि करता है, यानी इमोशनल नीड्स। परिवार हमारी इमोशनल नीड्स पूरी करता है। मैं बचपन से शुरू करता हूँ, जब हम बच्चे होते हैं तो हम रोते हैं, हमें कुछ चीज़ चाहिए होती है, परिवार हमें, हमारे माता पिता अच्छी चीज़ ला के देते हैं, हम चुप हो जाते हैं, हम खुश हो जाते हैं। तो हमारी इमोशनल नीड्स को पूरा करता है। प्रेम, स्नेह, त्याग, सुरक्षा आदि की बातें परिवार में ही पाई जाती है। हमें अच्छा प्रेम मिलता है, स्नेह मिलता है, लगाव मिलता है, त्याग मिलता है। हमारे माता पिता हमारे लिए त्याग करते हैं किसी चीज़ का, है, हमें बुरी आदतों का त्याग करना पड़ता है। ये सारी चीज़ें कहाँ से आती है? परिवार से सीखते हैं। और सुरक्षा, हमें प्रोटेक्शन सबसे ज़्यादा कहाँ मिलती है, हम सबसे ज़्यादा सिक्योर और सेफ कहाँ फील करते हैं? अपने family के अराउंड में। तो ये चीज़ हमारे परिवार की कैरेक्टरिस्टिक हुई, ठीक है। परिवार के, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, परिवार के सदस्यों का पालन पोषण करने और उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए कोई ना कोई आर्थिक काम करना पड़ता है। परि-, यहाँ पे परिवार के सदस्यों को होना चाहिए था, ठीक है, ये ठीक कर लेना। परिवार के सदस्यों का, सॉरी का ही होगा, परिवार के सदस्यों का पालन पोषण करने और उनकी ज़रूरत को पूरा करने के लिए कोई ना कोई आर्थिक काम करना पड़ता है। बिल्कुल, अब हम लोग सिर्फ पैदा हो गए तो प्यार से पेट तो नहीं भरेगा ना। अब हम जब पैदा हुए तो हमारे माता पिता को क्या करना पड़ेगा, हमारे लिए कोई आर्थिक काम करना पड़ेगा, ताकि वो हम जो हम अब पैदा हुए हैं हमारी ज़रूरतों को पूरा कर सके, हमारे सारे एस्पेक्ट्स को वो फुलफिल कर सके, हमारी नीड्स को फुलफिल कर सके। तो इसके लिए कोई ना कोई आर्थिक काम करना पड़ता है। इसका मतलब ये हुआ कि परिवार के सदस्यों को एक धागे में बांधे रखने का काम आर्थिक बंधन भी करता है। जो परिवार एक धागे में बंधे होते हैं किसके वजह से? आर्थिक बंधन की वजह से, ठीक है। सामाजिक बंधन की वजह से भी द-, म-, अ, मतलब बंधे होते हैं, भावनात्मक बंधन की वजह से भी द-, अ, बंधे होते हैं, और अब आर्थिक बंधन की वजह से भी बंधे होते हैं। क्योंकि जब पेरेंट्स कमाते हैं तो हमारी नीड्स फुलफिल होती है, हम ग्रो करते हैं, हमारा विकास अच्छा होता है, डेवलपमेंट वगैरह हमारा बहुत बढ़िया होता है। तो ये एक परिवार की बहुत अच्छी कैरेक्टरिस्टिक है, विशेषता है। और ये चीज़ याद रखिए, परिवार की एक विशेषता ये है कि बच्चे के अंदर सारे संस्कार और उसके, अ, समाजीकरण का पूरा भार परिवार के ऊपर होता है मेनली। उसके बाद ही तो उसका अच्छे से समाजीकरण हो पाता है। जो प्राथमिक समाजीकरण होता है, परिवार की एक विशेषता है कि प्राथमिक समाजीकरण बच्चे का परिवार के द्वारा ही होता है। जो प्राइमरी सोशलाइजेशन होता है वो किसके थ्रू होता है? परिवार के या family के थ्रू। लास्ट पॉइंट, मृत्यु यानी डेथ, पृथक्कर-, पृथक्करण यानी सेपरेटेशन यानी अलग होना, तलाक यानी डिवोर्स आदि से एक परिवार की सदस्यता त्यागी जा सकती है। एक परिवार को अक्सर हम देखते हैं अपनी सोसाइटी में डिवोर्स हो रहे हैं, अलग हो रहे हैं, सेपरेट हो जा रहे हैं शादी होने के बाद, या फिर मृत्यु हो जाती है। ये ऐसे एलिमेंट्स हैं, ऐसे फैक्टर है जिसके थ्रू हम एक परिवार से अलग हो सकते हैं। अब इस कंटेक्स्ट में या इस अर्थ में परिवार अस्थायी होता है, ठीक है। लेकिन याद रहे, एक संस्था के रूप में परिवार स्थायी है, स्टेबल है।
मरने पर, सेपरेटेशन होने पर और तलाक, डिवोर्स वगैरह होने पर हम परिवार से अपनी सदस्यता यानी मेंबरशिप खो सकते हैं या हटवा सकते हैं। लेकिन और इस कंटेक्स्ट में परिवार अस्थायी हो जाता है। जब हम अपनी सदस्यता हटवा देते हैं तो परिवार अस्थायी हो जाता है, अनस्टेबल हो सकता है। और लेकिन एक संस्था के रूप में परिवार हमेशा स्थायी होता है, क्योंकि परिवार किसी भी वर्ल्ड में कभी भी ख़त्म नहीं हो सकता। परिवार की परिभाषा, परिवार की अवधारणा, परिवार का कॉन्सेप्ट कभी ख़त्म नहीं हो सकता, वो स्टेबल है। हाँ, हमारी मेंबर परिवार, जो हमारी मेंबरशिप है वो परिवार से अलग हो सकती है, ख़त्म हो सकती है। किसकी वजह से? मृत्यु की वजह से, सेपरेटेशन की वजह से, अलग होने की वजह से और तलाक, डिवोर्स की वजह से। तो आई होप आपको ये मेजर बेसिक परिवार के कैरेक्टरिस्टिक्स समझ में आ गए होंगे। अगर आपको इसमें कोई भी डाउट है इस टॉपिक में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं। हम हर एक क्वेश्चन का जवाब कमेंट बॉक्स में देते हैं, किसी को इग्नोर नहीं करते हैं। तो आप अपना सपोर्ट ऐसे ही बनाए रखेगा। जब तक रीट चल रहा है हम रीट को लेकर चलेंगे साथ में। जैसे लगेगा कि हाँ भाई केवीएस आने वाला है तो हम केवीएस को भी लेकर चलेंगे साथ में, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। कुछ काम के इंपॉर्टेंट काम की वजह से मैं भी बहुत बिजी था, लेकिन अब मेरे पास बहुत टाइम है तो मैं सारा सिलेबस पूरा करवाऊंगा। आप हमारी वीडियो को लाइक कर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अपनी श्रद्धा से। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, उनको बताइए कि यहाँ पे भी पढ़ाई हो रही है। Thanks for watching. अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जुड़े रहिए Mission Kvs से।